पारशिवनी के समीप पिपला, गरंडा, वाधोड़ा रेत घाट से जेसीबी, पोकलोड, डेजर मोटर बोट की सहायता से बड़े पैमाने पर रेत उत्खनन कर ट्रकों से बाहरी जिले में बेची जा रही थी। मामला उजागर होते ही रेती चोरों में अफरा तफरी का माहौल बना। जो गैर कानूनी होने के बावजूद यहाँ के महसूल अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं देने से बड़े पैमाने पर अवैध तरीके से रेत निकालकर बेची जाने की शिकायत यहाँ के स्थानिकों ने विधायक आशीष जायसवाल से की थी। गुरुवार की दोपहर वाधोड़ा ग्राम में विधायक आशीष जायसवाल की अध्यक्षता में सभा का आयोजन किया गया। यहाँ के लोगों की शिकायतें सुलझाने के लिए सभा शुरू होते ही रेत घाट पर हो रही रेत की अवैध चोरी की शिकायतें स्थानिकों द्वारा उठाई गई। रेत की ढुलाई बड़े वाहनों द्वारा क्षमता से ज्यादा रेत भर के की जाने से यहाँ के डाबर रास्ते जो हाल ही में करोड़ों रुपए की लागत से बनाए गए थे, वह रेत की ढुलाई करने वाले वाहनों की वजह से पूरी तरह उखड़ गए। इस बारे में हाल ही में INBCN NEWS ने खबर दिखाई थी। करोड़ों रुपए खर्च कर बनाए गए रास्ते पूरी तरह तहस नहस हो जाने से यहाँ से आना जाना करने के लिए लोगों के लिए जानलेवा साबित हो रहा था। वहीं विधायक ने समस्या की गंभीरता को देखते हुए तुरंत रेत घाट की ओर पैदल ही चलते हुए पहुंचे, जहां डीएमओ गजानन कामड़ी ने nagpur की टीम को घटनास्थल पर बुलाया गया। वहीं तहसीलदार पारशिवनी, थानेदार पारशिवनी भी रेती घाट पर विधायक के साथ मौजूद थे। रेत घाट का नजारा देखते ही वहां पर जेसीबी, पोकलैंड, डेजर बोट की सहायता से रेत की खुदाई कर बड़े पैमाने पर रेत उत्खनन कर रेत निकासी कर ट्रकों में भरकर रेत निकाली गई थी। बड़े-बड़े गड्ढे नदी के बीचों-बीच रेत निकालने से निर्माण हो गए। डेजर बोट की सहायता से पानी के अंदर की रेत निकाली जा रही थी। वहीं रेत के भंडारण भी नदी किनारे किया गया, जो नियम के मुताबिक रेत घाट से 500 किलोमीटर दूर पर रेत भंडारण होना आवश्यक है। इसी के मद्देनजर डीएमओ ने यहाँ के रेती घाटों पर कार्रवाई करते हुए कुछ रेत घाट सील किए जाने की खबर मिली। nagpur के डीएमओ गजानन कामड़े ने इस खबर की पुष्टि की है। खबर लिखे जाने तक मिली जानकारी के अनुसार आम जनता और जनप्रतिनिधि के दबाव के बाद डीएमओ की टीम मौके पर पहुंची। चार घाटों का दौरा किया। घाटों में अवैध रेत उत्खनन के साक्ष्य मिले हैं, जिसके बाद इस घटना पर कार्रवाई की गई और एक घाट को तुरंत सील किया गया है। महसूल विभाग होते हुए नदी रेती घाट पर अवैध रेत उत्खनन किसके आशीर्वाद से किया जा रहा था, वही रास्ते पर क्षमता से ज्यादा रेत वाहनों में भरकर खुलेआम दिन दहाड़े बाहरी राज्यों में ले जा रही थी। फिर भी आरटीओ, पुलिस, स्थानिक महसूल विभाग आखिरकार कार्रवाई क्यों नहीं कर रहा था, यह बात चर्चा का विषय बना हुआ है। लोगों द्वारा बार-बार शिकायतें मिल रही थी। घटनास्थल पर निरीक्षण करने पर पेंच नदी से अवैध रेत उत्खनन और क्षमता से अधिक रेत की ढुलाई ट्रकों से होने की वजह से यहाँ के रास्ते पूरी तरह तहस-नहस हो जाने से यहाँ के नागरिकों को आवागमन करना पड़ रहा है। जान हथेली पर लेकर चलने जैसा दिखाई दे रहा है।
दो चार दिनों से इस बारे में प्रेस वार्ता के जरिए पूरी तरह इस अवैध रेत उत्खनन का मामले को उजागर कर कार्रवाई करने के लिए प्रयास किया जाएगा। राज्य खनिकर्म मंडल अध्यक्ष विधायक आशीष जायसवाल ने बीसीएन न्यूज संवाददाता से ये बात कही। बीसीएन न्यूज के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।